हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं हरबीर सिंह, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको टाइम टू टाइम हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो साथियों आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो साथियों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि दिल्ली के अंदर जो न्यू वैकेंसीज आएंगी तो क्या उन पर प्रभाव पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, क्योंकि कुछ ऐसे चौंकाने वाले तथ्य सामने आए हैं। Ashok Agarwal सर ने कुछ चीज़ें ऐसी बताई हैं तो उससे लग रहा है कि शायद उन वैकेंसीज पे प्रभाव पड़े। तो उससे पहले डिस्कशन करते हैं हम। कल एक क्वेश्चन दिया था कि भूटान की राजधानी क्या है, तो साथियों भूटान की राजधानी थिम्पू है। और Anil Kumar, Lalit Kumar, doctor J R Nigam, रुक-, अ, रुखसाना खान, सालू जयंत, इनके सबसे पहले करेक्ट आंसर है। इसके बाद आज का जो क्वेश्चन है, चेचक के टीके की खोज किसने की? चेचक के टीके की खोज किसने की? तो साथियों अभी हम बात करते हैं न्यू वैकेंसीज को लेके। जैसे अपडेट आ रही है कि 26,000 वैकेंसीज अलग आएंगी और 10,500 से ज़्यादा वैकेंसीज अलग आएंगी। तो हालांकि एक अच्छी बात है, खुशी की बात है उन कैंडिडेट्स के लिए जो वेटिंग में है। और साथियों आपको बताना चाहता हूं, अकॉर्डिंग टू कोर्ट, गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग, कोर्ट के अकॉर्डिंग वैकेंसीज वहां पर होनी चाहिए। लेकिन अगर हम स्कूल के अंदर की हालत की बात करें तो Ashok Agarwal सर ने वहां जाके डीपली देखा है और इसके बाद Ashok Agarwal सर के पास अभी कुछ ऐसे केसेस आए हैं जिनके बारे में मैं बात करूंगा। हालांकि इससे पहले मैंने आपको एक चीज और बताई थी कि बिना आधार कार्ड के एक स्टूडेंट को एडमिशन नहीं दिया। तो अब रीजन क्या आ रहे हैं, एक तो जो गवर्नमेंट स्कूल है, अगर किसी बच्चे पे आधार कार्ड नहीं है, हालांकि मैं सभी स्कूलों की नहीं बोल रहा, लेकिन ऐसे केसेस अभी भी आ रहे हैं कि बिना आधार कार्ड के एडमिशन नहीं दे रहे। हालांकि जो कोर्ट का ऑर्डर है वो ये है कि बिना आधार कार्ड के आप रोक नहीं सकते, क्योंकि आधार कार्ड मैंडेटरी नहीं है। अगर एडमिशन ले रहा बच्चा और आधार कार्ड उसके पास नहीं है तो आधार कार्ड के बिना आप ऐसा नहीं कि बच्चे को एडमिशन नहीं देंगे। इसके बाद अगर बच्चे फेल हो रहे हैं, आप, आप देखिए, अगर बच्चे जैसे टेंथ क्लास में है और उसी टेंथ क्लास में फेल हो गए तो दोबारा टेंथ क्लास में जो गवर्नमेंट स्कूल वाले हैं वो बहुत कम एडमिशन दे रहे हैं और इनकी संख्या बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है। मतलब ऐसे स्टूडेंट्स जिनको एडमिशन नहीं दिया जा रहा है, इनकी संख्या बहुत बढ़ती जा रही है।
अब जो स्कूल वाले हैं वो क्या रीजन बताते हैं? वो बता रहे हैं कि हमारा रिजल्ट खराब होता है इससे। लेकिन रिजल्ट खराब होने के बाद, बाद अगर देखा जाए तो साथियों ये जो बच्चे हैं जो स्कूल नहीं जा पा रहे हैं वो भी तो, उनका भी तो फ्यूचर खराब हो रहा है, तो उन बच्चों को दोबारा एडमिशन नहीं दिया जा रहा है। तो ये बहुत सारी चीजें निकल के आ रही हैं। इसके बाद हम बात करें गवर्नमेंट स्कूलों में सुविधाएं, जो कोर्ट का ऑर्डर है उस ऑर्डर के अकॉर्डिंग अभी सुविधाएं पूरी नहीं है। सबसे पहले स्कूलों में गार्ड नहीं है जल्दी से, इसके बाद पानी की भी फैसिलिटी नहीं है, रूम भी अच्छी कंडीशन में नहीं है। और इसके बाद मैं आपको चौंकाने वाली बात और बताता हूं कि जो अभी अपडेट मिली थी, शायद आपको पता होगा, अशोक अग्रवाल सर जी ने बताया था कि दिल्ली के अंदर जो सरकारी स्कूल है उनकी संख्या मतलब बहुत ज्यादा बढ़ रही है। कैसे बढ़ रही है? घटने के मामले में, मतलब स्कूल घटते जा रहे हैं, बच्चे उनमें इंटरेस्ट लेना कम कर रहे हैं। क्यों? ये रीजन जो मैंने आपको बताए। और पढ़ाई का आपको पता है, मैं सभी स्कूलों की नहीं बोल रहा, लेकिन जो अभी हो रहा है वो मैं बता रहा हूं कि संख्या घटती जा रही है। दिल्ली के अंदर सरकारी स्कूलों में बच्चों की संख्या घटती जा रही है। उसमें एक तो एडमिशन नहीं दे रहे और कुछ छोटे-छोटे कारणों की वजह से एडमिशन नहीं देते, फेल हो गया तो री एडमिशन नहीं दे रहे और सुविधाएं नहीं है। और इसके बाद जो पढ़ाई का स्तर है वो भी शायद कहीं ना कहीं इफेक्ट कर रहा है। तो जो टीचर वहां पर पढ़ा रहे हैं सबसे पहले उनको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हम वैकेंसी की मतलब उम्मीद कैसे कर सकते हैं? अगर बच्चे ही नहीं रहेंगे स्कूल में तो वैकेंसीज कैसे आएंगी? चलो मान के चलो अभी आ गई पंद्रह बीस हजार वैकेंसीज आ गई, लेकिन आगे की वैकेंसीज की हम कैसे उम्मीद कर सकते हैं? तो साथियों, जैसा आप जानते हैं कि देश के अंदर जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उनकी संख्या घटती जा रही है और इसके बाद हरियाणा में भी आपको पता होगा कि स्कूलों, स्कूल बंद भी हो रहे हैं काफी। तो ये सारी चीजें अगर होती रहेंगी, एक तो गवर्नमेंट को भी ध्यान देना चाहिए, कोर्ट का ऑर्डर है कि फैसिलिटीज पूरी हों। इसके बाद जो गवर्नमेंट स्कूल है उनमें मतलब अध्यापक है, हर अध्यापक की मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन बहुत सारे केसेस ये देखने को मिलते हैं कि शिक्षा का स्तर वो उस लेवल का नहीं है। हालांकि टीचर की बात करें, बहुत क्वालिफाइड टीचर होने के बाद वहां पे मतलब शिक्षा नहीं दी जा रही, तो ये सारी चीजें गलत है। तो अशोक अग्रवाल सर ने जो अपडेट दी है वो ये अपडेट है कि ऐसे बहुत सारे केसेस आ रहे हैं उनके सामने। इसके बाद बात करें न्यू वैकेंसीज की, तो न्यू वैकेंसीज साथियों जल्द से जल्द आपको देखने को मिलेंगी, क्योंकि अभी कोर्ट ने DSSSB से जवाब मांगा है, उनका पक्ष मांगा है कि आप हमें रिपोर्ट दें, और उन रिपोर्ट के बाद जो वैकेंसीज है आपको जल्द देखने को मिलेंगी। और मैं कल या आज शाम को आपको कुछ सोर्सेज से पता करके ये और बताऊंगा कि कितनी वैकेंसीज आ सकती हैं।
तो साथियों, ये अभी अपडेट है आप लोगों के लिए और बस यही चाहते हैं कि जो सरकारी स्कूल है जिनमें गरीब बच्चे पढ़ रहे हैं उनको शिक्षा अच्छी दी जाए और आधार कार्ड के नाम पे या फेल हो जाए बच्चे तो उन्हें एडमिशन ना देना, ये सारी चीज़ें गलत हैं। तो साथियों, अगर आपको ये बात अच्छी लगी तो आप लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.